नमस्कार दोस्तों मैं हूँ तनु कातियानी गुपता मेरत से और आप सब का स्वागत दती हूँ अपने चैनल Miracles of Krishna में Friends, आज का मेरा टॉपिक है What is the meaning of Shreem Mantra? जी हाँ Friends, कमेंट में मुझसे कहा भी गया कि मैं Shreem Mantra पर एक वीडियो बनाऊ और जो मेरा कुछ experience है वो आपके साथ शेयर करूँगी Friends, I have a request कि Please मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए Bell बटन को दुबाईए जिससे आने वाली वीडियो की notifications आपको मिलती रहे और वीडियो का content अच्छा लगे तो Please उसे like and share ज़रूर करे श्रीम एक बीज मंत्र है Clean के तरह ही ये भी एक powerful बीज मंत्र है ये Goddess लक्षमी जी को आप श्रीम को chant करेंगे तो ये Goddess लक्षमी जी का मंत्र है उनकी किरपा आपको प्राप्तोगी blessings मिलेगी जितना हो सकता आप कर लिए मैं जब भी मंत्रों का जाप करती हूँ ये नहीं सोसती कि मुझे उससे क्या मिलेगा बस मैं उसको खुची खुची करती हूँ मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं सबसे पहले गणेश भगवान को ध्यान करती हूँ उनका मंत्र का जाप करती हूँ लक्षमी जी श्रीम मंत्र का जाप करती हूँ, 108 बार कर सकती हूँ, तो मैं 108 बार ही करती हूँ, मैं कोई इस तरहानी कि मैं अपने उपर एक बर्डन बना लूँ कि नहीं, मुझे तो 10 माला करनी है, 11 माला करनी है, अपने आपको उसमें परशान करूँ, आप फोड़ा भी करे तो आप थोड़ा करें, अच्छे से करें, दिल से करें, वो इंपोर्टेंट है, तो आप श्रीम बीज मंत्र को करिये, आपकी जो भी प्राइनशली प्रॉब्लम में उसे सॉल हो जाएगी, और अगर नहीं भी है, तो भी कर सकते हैं, बहुत अच्छे से, ऐसा नहीं कि जब हमारी कोई प्रॉब्लम आये, प्रॉब्लम हो लाइफ में, तभी हम भगवान को याद करें, या मंत्राज को चैन्ट करें, कभी भी कर सकते हैं, वैसे भी हमेशा इन सब चीजों को करते रहना चाहिए, कभी प्रॉब्लम आई दी नहीं, अपन डाउस तो हर एक की लाइफ म उनकी किरपा आपको सीधी प्राप्त होगी, उनकी ब्लैजिंस आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी, तो आप श्रीम बीज मंत्र का जाब करके अपनी जो भी प्रॉब्लम है उनको सॉल्व कर सकते हैं, बस अप सोचिए मत की इससे क्या होगा, आप बस करना स्टार्ट कर द आप अज के लिए पना ही, श्रीम मंत्र बहुत अच्छा मंत्र है, और आप इसी दिल से चैन करना स्टार्ट करें, फॉर प्राइडर वाले दिո करना स्टार्ट करेंगे, तो बहुत अच्छा लाल आसन पर बैठके ही कीजेगा आज के लिए तना ही मिलती हूँ नेक्स वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ तब तक अपना ध्यान रखिए ट्रास्टिंग गॉड एंड दू दराइट बबाई